शेर कोट थानाक शेत्र के बालकिशनपुर गाव में एक विवाहिता का शव उसके कमरे में फांसी के फंदे पर लटका मिलने से हड़कंप मच गया। सूचना मिलते ही पुलिस और फॉरेंसिक टीम मौके पर पहुँची और शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेजा। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार बड़ापुर के गांव नूरपुर अरब निवासी धर्मवीर ने अपनी बेटी सविता उम्र 25 वर्ष की शादी साल 2021 में शेर कोट के गांव बालकिशनपुर के अंकित पुत्र महिपाल सिह से की थी। मृत्का के परिजनों का आरोप है कि उसका पती लखनव में प्राइवेट नौकरी करता है और सविता अपने दो बच्चों लविश उम्र एक वर्ष और विशु उम्र तीन वर्ष के साथ ससुराल में रहती थी। बीती रात मृत्का के जेठ लवकुष ने सविता के मायके वालों को लगभग एक बजे सूचना दी कि उनकी बेटी ने फांसी लगा ली है। इस सूचना के बाद परिवार में कोहराम मच गया और मायके वाले ससुराल पहुँचे। उन्होंने ससुराल वालों पर हत्या का आरोप लगाते हुए थाने में तहरीर दी है। मृत्का के पिता धर्मवीर ने बताया कि उनकी बेटी पिछले काफी समय से मायके में रह रही थी और पती खर्च के लिए पैसे नहीं देता था। शेर कोर्ट से रंजीत सिन्ह की रिपोर्ट